मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 6.4, जिसमें दिया हुआ है question find the reciprocal of the following. ठीक है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें आपको बताना है find the reciprocals of the following. ठीक है, ये हमको नंबर्स दिए गए हैं, इसको हमको क्या करना है, रेसिप्रोकल करना है। रेसिप्रोकल का मतलब यह है कि न्यूमरेटर की जो प्लेस रहेगी वो डिनोमिनेटर, जैसे ये न्यूमरेटर दिया हुआ है, ये डिनोमिनेटर दिया हुआ है किसी फ्रैक्शन का, तो इसका अगर रेसिप्रोकल करना है तो क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर की प्लेस न्यूमरेटर में हो जाएगी। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं हम, जैसे दिया है टू अपॉन थ्री और बोला है कि टू बाई थ्री का क्या करना है आपको, रेसिप्रोकल फाइंड करना है। तो क्या होगा, टू बाई थ्री का रेसिप्रोकल थ्री अपॉन टू। ठीक है, ऐसे हम एक्सरसाइज 6.4 का क्वेश्चन नंबर 1 लेंगे, जिसमें दिया हुआ है two by five, two upon five ये हमको दिया हुआ है। इसमें हम क्या करेंगे, रेसिप्रोकल इसका क्या हो जाएगा, फाइव बाई टू। ठीक है, ऐसे ही हमको एक दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 2, इसी में 2, तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, सिर्फ इसमें क्या है, यहाँ पर न्यूमरेटर दिया हुआ है। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ अपॉन में 1 लिख लेता हूँ तो इस नंबर में कोई चेंजेस नहीं आएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये वन अपॉन टू। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 जो दिया हुआ है वो दिया है four by seven, four upon seven. अगर मैं इसका रेसिप्रोकल करता हूँ तो क्या बन जाएगा, सेवन अपॉन फोर। भाई सीधी सी यह है कि यहाँ पे हमको ये देखना है कि जो हमको नंबर दिया गया है, फ्रैक्शन दिया गया गया है, उसका हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को क्या कर देंगे, इंटरचेंज कर देंगे, तो वो नंबर क्या हो जाएगा हमारा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी 6.5। रिमेनिंग क्वेश्चंस आप लोग करेंगे, same as it is question है। ठीक है, ये देखिए सभी क्वेश्चंस ऑलमोस्ट सेम ही है। ठीक है, जिसमें हमको क्या करना है, न्यूमरेटर की जो जगह है डिनोमिनेटर रखना है और डिनोमिनेटर की जगह न्यूमरेटर को प्लेस करना है। ठीक है, अब एक्सरसाइज 6.5 देखते हैं, जिसमें आपको क्या करना है, डिवीजन करना है। ठीक है, एक्सरसाइज 6.5 इसमें आपको कोई नंबर दिया गया है जिसमें आपको क्या करना है, डिवीजन करना है। एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर 1 लेते हैं, जिसमें दिया हुआ है three upon eight divided by two. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थ्री अपॉन एट लिखेंगे एज इट इज, डिवाइड में टू अपॉन में वन लिख सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, अभी जो हमने प्रीवियस एक्सरसाइज में क्या देखा था 6.4 में कि हमको कोई नंबर दिया गया था उसको हमने रेसिप्रोकल कर दिया था, तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे। थ्री बाई एट है, अब यहाँ Multiplication हो जाएगा, कब, जब हम क्या करेंगे, इसके जो फ्रैक्शन दिया है, इसके जो सामने जो जस्ट फ्रैक्शन दिया है उसको क्या कर देंगे हम, रेसिप्रोकल कर देंगे। तो यहाँ डिवाइड की जगह का हम कौन सा सिंबल यूज़ करेंगे? मल्टीप्लाई का करेंगे। कब करना है? जब यहाँ पर डिवाइड का नंबर दिया हो, डिवाइड दिया हो, और मैंने ये जो नंबर है इसको रेसिप्रोकल कर देना है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Three into one upon eight into two तो कितना हो जाएगा? थ्री वन जा थ्री, टू एट जा सिक्सटीन, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है? सेकंड क्वेश्चन लेते हैं, इसको देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? Two one by two divided by one four by five, ये आपको क्वेश्चन दिया हुआ है मिक्स फ्रैक्शन में। तो मिक्स फ्रैक्शन में दिया हुआ है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बनाएँगे। तो two into two plus one upon two divided by five into one plus four upon five, ठीक है? तो कितना हो जाएगा? टू इंटू टू कितना होता है? Four plus one upon two divided by five one जा five plus four upon five, ठीक है? अगली स्टेप क्या होगी हमारी? Five, four plus one five divided by two divide five plus four कितना होता है? नाइन अपॉन फाइव, ठीक है? नेक्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है, ये यहाँ Multiplication है, यहाँ मुझे यहाँ डिवीजन दिया हुआ है, यहाँ हमको मुझे Multiplication करना है। तो मैं क्या लिखूंगा, five by two multiplied by five upon nine. देखिए ये क्या था, नाइन बाई फाइव था, तो मैंने इसको क्या बना दिया, फाइव बाई नाइन बना दिया। तो ये क्या हो जाएगा, फाइव इंटू फाइव कितना हो जाएगा, five into five two into nine, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और टू नाइन जा एटीन, ये आपका आंसर होगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं, रिमेनिंग क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है। बाकी क्वेश्चंस में हमको क्या करना है ये देखते हैं, ठीक है। तो इसमें हमको जो दिया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है, अभी हम लोगों ने क्या किया था, फर्स्ट क्वेश्चन किया, सेकंड किया, ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन ऐसा ही है तो आप लोग ट्राई कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, फोर भी ऐसा ही है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, five upon six, five upon six divided by two by three, ठीक है, ये क्वेश्चन दिया गया है, इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो five by six divided by two by three दिया हुआ है, तो हमको कुछ नहीं करना है, five by six as it is और मल्टीप्लाई का सिंबल करना है, थ्री अपॉन टू कर देना है। इसको मैंने जो डिनोमिनेटर है न्यूमरेटर की प्लेस पे लिख दिया और न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर की प्लेस पर लिख दिया, ठीक है। अब थ्री इंटू फाइव कितना होता है, फिफ्टीन, और टू सिक्स ट्वेल्व। अब देखने वाली बात यह है कि दोनों ही नंबर क्या है, डिविजिबल है, एक ही टेबल से आते हैं। देखिए थ्री की टेबल में ट्वेल्व कितने टाइम आता है, फोर टाइम आता है, और थ्री की टेबल में फिफ्टीन कितने टाइम, फाइव टाइम आता है। तो आपका आंसर हो जाएगा फाइव बाई फोर, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है सिक्स्थ वाला क्वेश्चन, इसको देखते हैं।
Four one by three divided by three by four, ठीक है। अब इसमें क्या करना है हमको, four into three plus one upon three divided by three by four. तो फोर थ्री जा कितना हो गया, twelve plus one upon three divided by three by four, ठीक है। तो ट्वेल्व प्लस वन कितना हो गया, thirteen by three divided by three by four, ठीक है। अब हमारी एक नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगी, thirteen by four multiplied by four upon thirteen, ठीक है। तो इस फोर से ये Multiplication ध्यान रखना है, यहाँ Multiplication दिया है ना, यहाँ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर आ रहा है तो हम इसको काट सकते हैं। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, थर्टीन बाई थ्री, ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए रिमेनिंग क्वेश्चंस आप लोग कीजिएगा, जहां भी आपको डाउट जाती है आप कंसल्ट कीजिएगा, ठीक है। अब हम ले लेते हैं एक्सरसाइज 6.6, ठीक है। इन क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं अच्छे से। क्या दिया हुआ है, the product of two numbers is two four by seven, if one of them is five by seven, find the other number. यहाँ पे क्या कहा है कि दो नंबर्स का जो सम दिया है वो कितना है, टू फोर बाई सेवन दिया हुआ है। उसमें से एक नंबर क्या है हमारे पास, फाइव बाई सेवन है। तो हम क्या करेंगे, हमको बताना है कि दू-, वो दूसरा नंबर क्या है, है ना। मान के चलते हैं हमारे पास कितने फाइव रुपीज थे, ठीक है, कितने थे, फाइव रुपीज थे। अब फाइव रुपीज में से थ्री रुपीज को मैंने किसी को दे दिया, ठीक है, तो मेरे पास कितने बचे, ठीक है, ऐसा बोल सकते हैं, है ना। सो या एक और एग्जांपल ले सकते हैं, मान के चलिए आपके फादर ने आपको और आपके, अ, सिस्टर को कितने हंड्रेड रुपीज थे जो डिस्ट्रीब्यूट किए, आपकी सिस्टर को सिक्सटी रुपीज दे दिए, ठीक है। तो अब आपके पास कितने बाकी पैसे रहे, ये क्वेश्चन है ना। तो हंड्रेड माइनस सिक्सटी कर देंगे, तो यहाँ पे भी ये टोटल नंबर दिया है, इसमें से इस नंबर को हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं इस क्वेश्चन को, the product of two numbers is exercise 6.6, first question दिया, the product of two numbers is, the product of two numbers कितना दिया है, टू फोर बाई सेवन। अगर हम इसको लिखेंगे मिक्स फ्रैक्शन में दिया हुआ है, इम्प्रॉपर में लिखेंगे कितना आ जाएगा, two into seven fourteen, fourteen plus four कितना हो गया एटीन, एटीन अपॉन सेवन, ठीक है। अब इसमें क्या है, हमको एक नंबर दिया हुआ है, कौन सा दिया है, गिवन नंबर, है ना। क्या है गिवन नंबर अपने को, फाइव अपॉन सेवन, है ना। अब क्या करेंगे, हमको न्यू नंबर मतलब दूसरा नंबर चाहिए, है ना। अदर नंबर क्या हो जाएगा, मैं क्या करूँगा एटीन बाई सेवन माइनस कर दूँगा फाइव बाई सेवन। तो भाई ये क्या है, दोनों लाइक फ्रैक्शन है, है ना। तो यहाँ पर मुझे एलसीएम लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एटीन माइनस का फाइव कर दूँगा, एटीन माइनस फाइव कितना होता है, थर्टीन बाई सेवन। तो ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है, थर्टीन बाई सेवन। अब थर्टीन बाई सेवन जो दिया हुआ है इसको मैं क्या है मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख सकता हूँ। तो कैसे लिखूँगा देखते हैं, ठीक है। अब सेवन वन जा सेवन, कितना बचा सिक्स, सिक्स मेरा रिमाइंडर है, ठीक है। डिवाइड किससे किया था मैंने, सेवन से किया था, कितने टाइम मल्टीप्लाई किया था, वन टाइम किया था, है ना, वन सिक्स बाई सेवन, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर टू को मैं समझा रहा हूँ, ठीक है, आप लोग को इसको करना है। In a class fee of each student is rupees one one by four, ठीक है। The amount collected was rupees one twenty five, find the total number of student. मान के चलो यहाँ पे बोला है कि कोई क्लास है जिसमें हर एक बच्चे की फीस कितनी है, one one by four rupees fees है, ठीक है। भाई पूरी क्लास की फीस इकट्ठी हुई कितनी हुई, rupees one hundred and twenty five हुई। तो आपको पता ना find the number of student, तो वहाँ पर कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं। तो हम क्या करेंगे, ये जो नंबर दिया गया है कितना, वन वन बाई फोर, इसको हम डिवाइड कर देंगे किससे, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से। तो हमको क्या पता लग जाएगा, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को, देखते हैं क्या दिया है question. The fee of, of each student कितनी दी है, rupees one one by four, ठीक है। तो ये मिक्स फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर बनाएँगे कितना हो जाएगा, फोर वन जा four plus one five, five by four rupees ये फीस हो गई, ठीक है। अब टोटल फीस कितनी हुई, टोटल फी ऑफ क्लास कितनी हो गई, rupees one hundred and twenty five. हमको फाइंड क्या करना है, we have to find total number of students in the class.
ठीक है तो हम क्या करेंगे, जो हमको नंबर दिया गया one hundred twenty five upon में वन लिख लेंगे, डिवाइडेड बाई कर देंगे फाइव बाई फोर। ठीक है, इस नंबर से हम डिवाइड कर देंगे। तो अब देखना यहाँ पे one twenty five upon one multiply, मतलब रेसिप्रोकल कर रहा हूँ, तो कितना हो जाएगा फोर बाई फाइव। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, इसका पहले Multiplication करते हैं। अब देखते हैं क्या ये नंबर डिविजिबल है, तो हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, नहीं तो चलिए इसको एक बार हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई कर लेते हैं। कितना हो जाएगा one twenty five multiplied by four upon five into one. तो one twenty five multiplied by four करके देखते हैं, फोर फाइव जा कितना होता है ट्वेंटी, कैरी टू, फोर टू जा एट प्लस टू कितना हो जाएगा ten, carry one, four one जा फोर प्लस वन फाइव, कितना हो गया फाइव हंड्रेड हो गया, फाइव हंड्रेड फाइव वन जा फाइव हो जाएगा। अब इसको मैं डिवाइड करूँ कितना आ जाएगा हंड्रेड, कितना आ जाएगा जब मैं इसको इससे डिवाइड करूंगा हंड्रेड, मतलब total number of student class में कितने हैं हंड्रेड है। ठीक है, रिमेनिंग क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व कीजिएगा, जहां भी आपको प्रॉब्लम जाती है कंसल्ट कीजिएगा। ठीक है, thank you.